क्या आपको मछली खाना पसंद है? मेरा मतलब है छोटी मछली खाना पसंद है। तो आप कहेंगे पसंद तो है पर साफ़ कौन करेगा? जी हाँ, इसे साफ़ करना थोड़ा तो दिक्कत है, पर हेल्दी खाना भी तो ज़रूरी है। तो कभी-कभी थोड़ा सा मेहनत ज़रूर से करनी चाहिए ताकि इस तरह का हेल्दी खाना हम लोग खा सके, अपनी फैमिली को खिला सके। तो आज मैं इस मछली की रेसिपी लेके आई हूँ जो कि खाने में बहुत टेस्टी होता है।
और ये छोटी मछली हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, ये हम सभी जानते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने मछलियों को ना बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया है, करीब आठ दस बार हमने इसे पानी से धोया है। तो अब हमने लिया है प्याज, इसे हमने बिल्कुल बारीक काट के लिया है। साथ ही लिया है थोड़ी सी लहसुन, करीब आठ दस लहसुन की कलियाँ है, इसे इस तरह से काट के लिया है। और दो मिर्च लिया है हमने। तो इसे हम बिना मसाले के बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो हमने कढ़ाई रखा है गैस पे, गैस को मीडियम लो हीट पे रख के हमने ये इसमें डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल। तो हमने दो बड़े चम्मच ऑयल इसमें डाला है। तो इसमें जो है कि हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, इसीलिए ऑयल थोड़ा सा हमने ज़्यादा रखा है इसमें। और ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद इसकी हीट को ना कम करके इसे थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए इस तरह से कढ़ाई में ऑयल को ज़रूर से लगा लीजिए, वरना मछली डालते ही ना ये चिपक जाता है। और मछली जब बनाते हैं तो ऑयल का बहुत अच्छे से गर्म होना ज़रूरी है, वरना मछली आपका जो है तले में चिपकने लगेंगे। तो ये देखिए ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, इसे हमने थोड़ा सा
ठंडा भी होने दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे फ़िश को। तो मछलियाँ जो है हमने इसे डाल देनी है अभी। ये देखिए इतना हीट है, अब देख के आपको पता लग गया होगा कि गैस कितना हीट पे है। तो सारी जो मछलियाँ हैं उसे हम इसमें डाल देंगे।
और डालने के तुरंत बाद ही जो है हम इसे एक बार चला लेंगे, ताकि ये जो ऑयल है ना ये पूरे मछली पे अच्छे से कोट हो जाए, ताकि ये चिपके ना। अगर आप इसको ऐसे ही रख देंगे तो ये बाद में चिपक जाएंगे। तो इस तरह से हम एक बार चला लेंगे और इसे कढ़ाई में हल्का सा फैला देंगे।
गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है आपको, बस इतना सा ही आपको हल्दी डालनी है। डालेंगे आधी छोटे चम्मच जीरा पाउडर और साथ ही ये जो लहसुन हमने काट के रखे थे उसे डाल देंगे। जो मिर्च है उसे भी हम इसी में ही डाल देंगे और ऊपर से डाल देंगे कटे हुए प्याज को। तो सभी चीज़ों को हम इकट्ठे ही इसमें डाल देंगे और ये जो डिश है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ऐसे। और अब हम इन्हें ढक देंगे और करीब तीन मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे। तो प्याज जो है वो काफ़ी पानी छोड़ती है, तो हल्के हाथों से जो है हमें एक बार मिक्स कर देनी है इस तरह से।
और उसके बाद हम दोबारा से इसे ढक के दो मिनट और पकाएंगे। तो ये देखिए फ़िश को इस तरह से आपको हल्के हाथों से बस मिक्स कर देनी है ताकि प्याज और जो कुछ भी है मसाला इसमें कोट हो जाए। और अब हम दोबारा से इसे ढक के दो मिनट और पका लेंगे। और दो मिनट बाद अब देखिएगा फ़िश कितना बढ़िया बन जाता है। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं तो फ़िश जो है हमारा इस तरह का बन चुका है। पानी आप देख सकते हैं नीचे बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल ड्राई है। पानी जो है सारा सूख चुके हैं, फ़िश अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अभी हम इसमें ढक्कन नहीं लगाएंगे और खुले में ही हम एक दो मिनट और पका लेंगे। और ये हमारा जो है फ़िश बन के बिल्कुल तैयार है। ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी कटी हुई धनिया के पत्ते और ये फ़िश सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही easy recipe है, ज़रूर इसे एक बार बनाइए, खाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये जो है बहुत ज़्यादा हेल्दी है, तो इसे एक बार कम से कम बना के ज़रूर खाइए। और एक बार अगर खा लेंगे तो आपको बार-बार इसे खाने का मन करेगा, इतना टेस्टी ये बनता है। चावल के साथ इसे खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आए होंगे। अगर ज़रा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे like, share और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी के साथ ही विदा लेते हैं। Good bye and take care.